संजे रावत उद्धव ठाकरे को कोट से समन पेस होने का आदेश माराष्ट की राजनिती में सीवसेना के उद्धव गुट और सिंदे गुट में खिसतान जारी है ताजा मामला उद्धव गुट के सांसद राहुल सेवाल से जुला है राहुल सेवाल ने उद्धव ठाकरे और संजे राउत पर मानानी का मुकदमा दर्जिकर रखा है इसी मामले में मुंबई के मजगाओ कोट में सुनवाई हुई मजगाव कोट ने सांसद राहुल सेवाल की और से दार की गई मानानी की याचिका पर सुनवाई करते हुए उद्धव ठाकरे और संजे रावत को समन जारी किया मुंबई मेट्रोपोलिटिन मजिस्ट्रेट कोट ने दोनों को दूसरी बार समन भेजा है इसी से पहले कोट ने दोनों नेताओ संजे रावत और उद्धव ठाकरे को 15,000 बॉंड भरने का आदेश दिया कोट में उद्धव ठाकरे के वकिन ने उद्धव ठाकरे को वीसी के जरिये मौजुद रहने की इजाज़त मांगी कोट ने वकिल की अर्जी को माना और उद्धव ठाकरे को वीसी के जरिये हाजिर होने की इजाज़त दी है दोनों नेताओं ने 15,000 का बॉंड भर दिया है और आगे सीवी के जरिये सुनवाई में जोड़े जाएंगे सिवसेना सिंदे गुट के सांसद राहूल सेवाल का आरोप है कि राजनितिक मुकपत्र सामना ने उनके खिलाप मानहानी लेक प्रकासित किया था इसी के विरोध में उन्होंने उद्धव ठाकरे और सिवसेना सांसद संजे रावत पर मानहानी का केस किया है सीवसेना में वीद्रों के बास से ही उद्दव गुट और सिंदे गुट समय समय पर एक दूसरे को निशाने पर लेते रहते हैं उद्दव गुट के नेता ने कई बार सिंदे गुट को गद्दार तक करार दिया है दूसरी और सिंदे कैम के नेता खुद को असली सीव सेनिक बताते आये हैं